नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले जाएं सब्सक्राइब करें। आज के दिन ये मेरा दूसरा वीडियो है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए दूसरा वीडियो है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो भर्ती का विज्ञापन है वो जारी हो चुका है। इसके लिए सभी हम बातचीत करने वाले हैं कि इसका, इसके लिए कौन योग्य है, साथ में इसका सिलेबस, साथ में कब से फॉर्म भरना है और कब तक फॉर्म भरना है और इसका जो एग्ज़ाम डेट है कब हो सकता है इसका एग्ज़ाम, सारी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। और इस भर्ती में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। 2018 में जो भर्ती हुई थी उससे अभी की जो भर्ती हो रही है उसमें बहुत बड़ा बदलाव है और ये बदलाव आप सभी को जानना ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है क्योंकि पूरा का पूरा सिलेबस ही चेंज कर दिया गया है और साथ ही साथ इसमें जो कौशल परीक्षा की जो, जो अर्हता है वो भी चेंज कर दी गई। क्या है पूरा मामला जानने के लिए आपको इस वीडियो पर बने रहना पड़ेगा। जल्दी से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा ये विज्ञापन निकला हुआ है। यहाँ पे सीधी सी बात है, आपको अलग-अलग पोस्ट में अलग-अलग लिखा है। S T, S C, O B C के लिए अलग-अलग पोस्ट है, चाहे वो, अ, अंबिकापुर क्षेत्र के लिए हो या बस्तर क्षेत्र के लिए हो या रायपुर दुर्ग क्षेत्र के लिए हो या जो बोलना चाहिए ट्रांसमिशन कंपनी के लिए निकला है वो। तो टोटल ऐसे करके आपने पद तो देख लिए होंगे। लेकिन अब हम बात करते हैं, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि मूल निवासी के संबंध में क्या चीज़ है। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिए यहाँ पे बताया गया कि ट्रांसमिशन कंपनी में छत्तीसगढ़ राज्य के जिले के मूल निवासी का होना ही अनिवार्य है। एक लाइन में कह दिया है कि सीधा-सीधा मूल निवासी होगा तभी आप इसमें फॉर्म भरिएगा, अदर स्टेट वाले इसमें फॉर्म नहीं भर सकते। इसका मतलब सीधी सी बात है, कंपटीशन और कम कर दिया गया। अब कंपटीशन सिर्फ छत्तीसगढ़ के लोगों के बीच ही रहेगा। इसके साथ ही बहुत सारी चीज़ें देखिए दी गई है, परंतु मेन यही था कि हमारा सेल जो मूल निवासी है उन्हीं को ये पात्रता है, तो ये बहुत अच्छी खबर है। अब हम बात करते हैं, जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, देख सकते हैं आप। साथ ही देखिए अब हम आयु सीमा की बात करते हैं तो आयु सीमा में सबसे महत्वपूर्ण है आपके लिए अधिकतम आयु जो है 40 वर्ष है, न्यूनतम आयु 18 वर्ष है। मतलब अगर आप 18 वर्ष के हैं और आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो आप बिल्कुल इसमें फॉर्म भरिएगा, जो कि आप सभी के लिए एक अच्छा न्यूज़ है। साथ में अधिकतम आयु 40 वर्ष है, अनुसूचित जाति के लिए 45 वर्ष, अनुसूचित जनजाति के लिए भी 45 वर्ष और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए च-, 45 वर्ष। अब यहाँ पे देखने वाली बात है कि पर जो बोलना चाहिए एक से अधिक आधार पर छूट का लाभ मिले जाने के उपरांत जो है अधिकतम आयु भी 45 वर्ष से अधिक होगी। मतलब 45 वर्ष मैक्सिमम है, 45 वर्ष के जो ज़्यादा वाले लोग इसमें फॉर्म नहीं भर सकते। इसके बाद अब अगर हम बात करें कि भूतपूर्व सैनिक लोगों को भी, जैसे आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा देख सकते हैं, कुछ छूट मिली गई है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात कि शैक्षणिक योग्यता क्या है। शैक्षणिक योग्यता से संबंधित बहुत सारे कन्फ्यूजन और बहुत सारे कमेंट आते हैं, तो आप सबसे पहले उसको देख लीजिए। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, उम्मीदवार द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर पद की अधोलिखित शैक्षणिक अर्हता जो है वो निम्नलिखित है। यूसीजी से द्वितीय श्रेणी से स्नातक या बोलना चाहिए एवं किसी मान्यता प्राप्त से डाटा एंट्री ऑपरेटर या एक वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र होना चाहिए। कंप्यूटर में अंग्रेजी एवं हिंदी में 5000 की डिप्रेशन का प्रति घंटा की पावर कंपनी के परिपत्र क्रमांक ग्यारह छः दो हज़ार अट्ठारह के अनुसार उपरोक्त शैक्षणिक योग्यता में कंप्यूटर संबंधी अन्य जो अर्हता है वो भी निम्नानुसार है। जैसे अगर आपने इंजीनियरिंग किया है कंप्यूटर साइंस में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, या अगर आपने बी सी बी एस सी किया है कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, या आपने बी सी ए में द्वितीय श्रेणी में स्नातक किया है तो भी आप पात्र होंगे। दूसरी बात, द्वितीय श्रेणी में अगर स्नातक के साथ एमसीए कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या एमसीए स्नातकोत्तर है, उन्हें कंप्यूटर संबंधी योग्यता के लिए पृथक से प्रमाण पत्र जो है डीसी या पीजीडीसीए प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है। तो आप सभी को यहाँ पे क्लियर क्लियर बता दिया है, तो आप अब अपने मन में सवाल मत उठाइएगा। अगला है देखिए, ऐसे आवेदक जो बोलना चाहिए भिन्न पाठ्यक्रम में द्वितीय श्रेणी में स्नातक है, उन्हें कंप्यूटर संबंधी योग्यता के लिए जो है निम्नलिखित कोर्स अनिवार्य है, जैसे कि कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, साथ में माइस मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट, त्रिवर्षीय डिप्लोमा, आईटीआई कंप्यूटर ऑपरेटर जो है कोपा जिसको बोलते हैं एक वर्षीय, और पीजीडीसी। इस प्रकार से आप देखेंगे उम्मीदवार को पद की शैक्षणिक योग्यता अर्हता के मापदंड ऑनलाइन हेतु निर्धारित अंतिम दिनांक तक पूर्ण करना अनिवार्य है। सीधी सी बात है, एक बार आप फिर से पढ़ सकते हैं, उम्मीदवार को पद की शैक्षणिक योग्यता जो है वो ऑनलाइन आवेदन हेतु निर्धारित अंतिम दिनांक तक पूर्ण करना अनिवार्य है। मतलब 28 तारीख के पहले तक आपको जो डिग्री है, पीजीडीसीए की डिग्री हो या कोई और डिग्री हो, आपके पास होना है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि अभी जो बहुत सारे लोगों के पीजीडीसीए का जो है वो रिजल्ट नहीं आया है, तो आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है कि अगर 28 तारीख 28 अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाता है तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे। पहले इसका नियम चेंज था, पहले ये था कि जब नोटिफिकेशन निकला उसके पहले तक जो है वो था, लेकिन आज की डेट पे आज जो नोटिफिकेशन निकला है उसमें यही है कि आप योग्य है जब तक लास्ट डेट के पहले तक, अगर 28 को आप भर रहे फॉर्म, अगर 28 को भी रिजल्ट आता है तो भी आप एलिजिबल है।
आगे हम बात हम बात करते हैं इसके बाद आवेदन कैसे करें। आवेदन करने के लिए आपको www.cspcl.co.in में आपको आवेदन करना है 29 तारीख से। अब यहाँ पे आवेदन शुल्क की बात करें तो आवेदन शुल्क थोड़ा सा महंगा है। छत्तीसगढ़ में अगर हम देखेंगे कि दूसरे जो VYAPAM हो या CGPSC हो उसमें फॉर्म का रेट कम रहता है, परंतु इसमें फॉर्म का रेट है सात सौ रुपये और ये सात सौ रुपये सामान्य वर्ग के और ओबीसी वर्ग वालों के लिए है। बाकी एस टी एस सी वालों को पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा। तो मान के चलिए सात सौ और पाँच सौ रुपये आप सभी को देना पड़ेगा। साथ ही अगर हम इसके आवेदन प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि देखें तो 28 अक्टूबर है। अब हम इसके चयन प्रक्रिया के बारे में बात करते हैं, जो कि बहुत बड़ा बदलाव हुआ है इस चयन प्रक्रिया में। सबसे पहले देखेंगे कि इसमें जो है ऑनलाइन आवेदन आएंगे। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि सीधी सी बात है, यहाँ पे हिंदी और अंग्रेजी भाषा में जो होंगे, हिंदी अनुवाद भिन्नता होने पर जो है अंग्रेजी जो लैंग्वेज है वो मान्य होगा। और याद रखिएगा 100 नंबर का वस्तुनिष्ठ प्रकार के मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 100 नंबर के होंगे। याद रखिए ये पहले 200 नंबर के होते थे, लेकिन अब उसको मात्र 100 नंबर में समेटा गया है। अब अच्छी बात यह है कि बहुत सारी चीज़ें जो लोगों को कठिन लगती थी, जो इंग्लिश था और गणित था, वो बहुत सारे जो कट गए हैं नंबर। तो देखते हैं क्या क्या है। सामान्य ज्ञान जी के 25 नंबर का है, कंप्यूटर ज्ञान 15 नंबर का है, रीजनिंग 15 नंबर का है, मैथ्स 15 नंबर का है, हिंदी 20 नंबर का है और अंग्रेजी 10 नंबर का है। इसका मतलब देखिए जो गणित 30 नंबर का आता था आज वो 15 नंबर का हो गया। जो हिंदी 40 नंबर का आता था वो 20 नंबर का हो गया। जो इंग्लिश 20 नंबर का आता था वो 10 नंबर का हो गया है। जो सामान्य ज्ञान 50 नंबर का आता था वो 25 नंबर का हो गया हो गया। मतलब सीधा सा है कि जितनी चीज़ें 200 नंबर में पूछी जाती थी उसका सीधा सीधा आधा कर दिया गया। तो अब आपको लिमिटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहले होता ये था कि एस आई सी आई से दो तीन क्वेश्चन पूछ रहे हैं, प्रॉफिट लॉस से दो तीन क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कई कई टॉपिक से क्वेश्चन ही नहीं पूछ रहे हैं। अब ऐसा नहीं है। याद रखिए ये जो पूरा कंडक्ट करा रहे हैं, टीसीएस करा रहा है, तो आप टीसीएस से समझ सकते हैं कि किस प्रकार से वो क्वेश्चन देंगे। तो अब अगर हम आगे और क्या चेंजेस हुआ है ये देख लेते हैं। कौशल परीक्षा, कौशल परीक्षा में जो पहले 50 नंबर का कौशल परीक्षा होता था, इसमें ये हुआ है कि आपको जैसे ही आप पहला पेपर दिलाएंगे, देखिए यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी है, एक बटा चार जो है निगेटिव मार्किंग भी रहेगा। याद रखिएगा एक प्रति जो एक क्वेश्चन एक नंबर के रहेंगे और गलत होने पर एक बटा चार नंबर कट काटे जाएंगे। इसके बाद अगर हम देखें, इसके साथ साथ यहाँ पे बताया गया है कि 100 अंकों में सामान्य वर्ग और ओबीसी के लिए 40% जो है वो न्यूनतम होने चाहिए, साथ में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए 30%। इसके बाद सीधी सी बात है, पाँच गुना अभ्यर्थियों को इसमें जो सिलेक्शन होगा उसके पाँच गुना अभ्यर्थियों को सीधी सी बात है कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। कौशल परीक्षा के बाद इसमें कौशल परीक्षा की हम बात करें तो देखिए 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की जो स्पीड है वो होनी चाहिए, जो कि 50 नंबर का होगा। 50 नंबर का होगा जिसमें कि आपको हिंदी में का भी 50 नंबर का होगा और इंग्लिश का भी 50 नंबर का होगा, और दोनों में आपको 30-30 नंबर लाना, मतलब दोनों में 30 हिंदी में 30 अंग्रेजी में लाना है, तभी आप जो है इसमें अर्हता पाएंगे, क्योंकि इसमें भी कंपटीशन रहेगा। तो आप दोनों की तैयारी अच्छे से करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपटीशन होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं। अब यही जो बहुत दो तीन चेंजेस हुए हैं।
इसके बाद देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि डाटा एंट्री ऑपरेटर में आपको बॉन्ड अनुबंध निष्पादित किया गया है। ये जो अनुबंध है एक लाख रुपए आपको सुरक्षा निधि के रूप में चार वर्षों तक कंपनी में जमा करना होगा और इस अनुबंध की समाप्ति के पश्चात सुरक्षा निधि वापस कर दी जाएगी। तो ये एक नया जुड़ा हुआ है, अभी तक ये नहीं जुड़ा हुआ था। और इसकी जितनी भी पूरी शर्तें हैं आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, तो आप उसे ज्वाइन करें और पूरा इसका पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा, साथ में जूनियर इंजीनियर का भी मिल जाएगा।
अगर हम प्रवीण सूची में जो है तीन गुना उम्मीदवारों को दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा और फिर आप देख सकते हैं जो वरिष्ठता सूची बनेगी वो मेरिट के आधार पर बनेगी। तो इस प्रकार से चेंजेस हुआ है, चेंजेस हुआ है आपके सिलेबस में, चेंजेस हुआ है कौशल परीक्षण में, और बहुत सारी चेंजेस हुई है। तो चेंजेस अच्छी भी है आप सभी के लिए, क्योंकि आपको 200 नंबर का मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है। 200 नंबर का पेपर अब 100 नंबर का होगा, कंपटीशन भी ज़्यादा रहेगा, कौशल परीक्षण में भी जो है कंपटीशन रहेगा। तो एक पूरी यही अपडेट आप सभी को देनी थी कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं भर्ती परीक्षा में। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहे, मस्त रहे।